हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Ravi Maurya, स्वागत करता हूँ आप सभी का मेरे इस चैनल Automobile क्रैकर्स में। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है चेसिस। इस वीडियो में हम देखेंगे चेसिस क्या होता है, कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं और ये किस तरीके से वर्क करता है। तो बिना देर किए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये आपके सामने सिंपली लेआउट बना हुआ है चेसिस का, और अब मैं बताऊँगा आपको कि इसमें कौन-कौन से पार्ट होते हैं और ये कैसे-कैसे लगे होते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो कंपोनेंट है इसे हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल मेंबर। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये है लॉन्गिट्यूडनल मेंबर, और ये वाला जो है इसे बोलते हैं क्रॉस मेंबर। तो फ्रेंड्स, मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ कि इसमें कौन-कौन से सिस्टम और कंपोनेंट लगे होते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर हमारा होता है रेडिएटर, जो कि हमारा जो इंजन होता है अगर वो हीट हो जाए तो उसको, उसका टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए यूज होता है। फ्रेंड्स, इसके बाद हमारा आता है इंजन, जिसके बाद हमारा यहाँ फ्लाई व्हील कनेक्ट होता है जो कि हमारे इंटरनल फ्लक्चुएशन को कम करता है। उसके बाद हमारा आता है क्लच, जो कि हमें गियर बॉक्स और इंजन के बीच पावर को एंगेज और डिसएंगेज करने के लिए यूज होता है। फ्रेंड्स, इसके बाद हमारा कनेक्ट होता है गियर बॉक्स, जो कि हमारी स्पीड को कम ज़्यादा करने के हिसाब से हम उसे यूज करते हैं। फ्रेंड्स, इसके बाद हमारा यहाँ यूनिवर्सल जॉइंट के थ्रू ये कनेक्ट होता है, और फिर ये एक लॉन्गिट्यूडनल बार होता है जिसे हम प्रोपेलर शाफ्ट कहते हैं। उसके थ्रू ये यूनिवर्सल जॉइंट के थ्रू ये हमारा डिफरेंशियल से कनेक्ट होता है। फ्रेंड्स, इसके बाद हमारा यहाँ पर स्टीयरिंग सिस्टम लगा होता है, और जो कि हमारा गाड़ी का डायरेक्शन देने के लिए हम यूज करते हैं। फिर हमारा यहाँ पे फ्रंट एक्सल होता है, जो कि हमारा यहाँ पर लीफ स्प्रिंग लगी होती है, जो हमारी बॉडी को, जिसके ऊपर हमारी बॉडी चढ़ी होती है, उसका वेट मेंटेन करने के लिए लगाई जाती हैं। और ये हमारा फ्रंट व्हील होते हैं, इसी तरह से इधर भी होते हैं। इसके बाद हमारा आता है एयर टैंक लगा होता है, जो कि इंजन में एयर को सप्लाई करता है। एयर फ्यूल का मिक्सचर होता है, फ्यूल के साथ एयर को सप्लाई करता है। और फ्रेंड्स, हमारा इंजन से कनेक्ट होते हुए हमारे यहाँ मफलर लगा होता है। फिर आता है हमारा रियर एक्सल, और उस पर हमारा लीफ स्प्रिंग के थ्रू रियर व्हील लगे होते हैं। और हमारा यहाँ होता है फ्यूल टैंक, जो कि फ्यूल को सप्लाई करता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा कंप्लीट लेआउट है जो चेसिस का। तो हम देखते हैं चेसिस की डेफिनेशन क्या होती है। Vehicle round the body is called chassis. Friends, it is the most important structure for making any vehicle. Friends, के वेरियस सपोर्ट सिस्टम होते हैं, जैसे कि पावर यूनिट हो गया, पावर ट्रेन हो गया और running system and electrical system. मैं लिख देता हूँ। फ्रेंड्स, हम एक एक करके जानेंगे कि ये क्या होता है। फर्स्ट आता है हमारा पावर यूनिट। तो फ्रेंड्स, पावर यूनिट में हमारा आ जाता है इंजन, पेट्रोल और डीजल इंजन कोई भी हो सकता है। बेसिकली हम कह सकते हैं इंटरनल कंबशन इंजन आ जाता है, जिससे कि हमें पावर मिलती है। और फ्रेंड्स, ये जो चेसिस पे यहाँ आप देख सकते हैं लगा होता है, ये स्टील और रबड़ के बॉक्स में लगा होता है, फिट होता है, जो कि जिससे कि हमें मतलब अगर वाइब्रेशन होता है तो हमें उससे प्रिवेंट करता है ये। फ्रेंड्स, अगला आता है पावर ट्रेन। पावर ट्रेन में क्या क्या आता है, हमारा गियर बॉक्स आ जाता है, प्रोपेलर शाफ्ट आती है, यूनिवर्सल जॉइंट आता है with differential and rear axle आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा ये सब पावर ट्रेन के अंदर आता है। फ्रेंड्स, इसके बाद आता है running system. Friends, running system हमारा स्प्रिंग्स पर माउंट होता है, लीफ और कॉइल कोई भी स्प्रिंग हो सकती है, जिस जो कि हमारे वाइब्रेशन जो रो, रोड इरेगुलरिटी होती है, ऊंचे नीचे गड्ढे होते हैं, उसके कारण जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है हमें उससे बचाता है। And this is also known as suspension system.
फ्रेंड्स, इसके अंदर हमारे टायर आ जाते हैं। इसके बाद आता है इलेक्ट्रिकल सिस्टम। फ्रेंड्स, इसमें हमारा starter motor, alternator, wire, bulbs and horn circuit वगैरह वगैरह इलेक्ट्रिकल सिस्टम के अंदर आते हैं। ये हमें इलेक्ट्रिसिटी मिलती है इसके द्वारा, जिससे कि हमारा स्पार्क प्लग स्पार्क करता है। तो हमारा इलेक्ट्रिकल सिस्टम भी इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा कंप्लीट चेसिस का लेआउट और I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी। तो please like, share and subscribe our channel. तो फ्रेंड्स, अगले वीडियो में हम चेसिस से रिलेटेड इंटरव्यू क्वेश्चंस देखेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और अगली वीडियो देखना ना भूलें।